आयोध्या पर आई सुप्रेम कोट के फैसले को लेकर ताज महल की सुरक्षब बढ़ा दी गई है। साथ ही ताज महल में आने वाले हर एक व्यक्त की चेकिंग भी की जा रही है। पुलिस का कहना है कि किसी भी इस्तिती से निपटने के लिए पुलिस पूरी तरे से तैयार है। अरध्यमामले की फैसले के बाद ताज महल की सुरक्षब को बढ़ा दिया गया है। साथ ही ताज महल देखने आने वाले प्रेटकों को किसी प्रकार किया सुविधा ना हो उसके लिए ताज महल की सभी गेटों पर सुरक्षब बढ़ा दिया है। इलाके की सीओ मोशिन खान का कहना है कि ताज महल में तील इस्तर पर सुरक्षब के इंतिजाम किये गये हैं। सुरक्षब को लेकर खान ने कहा कि यहाँ पर हमारे आठ पिकिट हैं। इसके अलावा चप्पे चप्पे पर पुलिस ने गरानी रख रही है। साथ ही कोई भी प्रयाटक अपने परिवार के साथ ताज महल घूमने आए तो उसे किसी भी प्रकार की कोई असुभिधा ना हो। इसका भी पूरी तरे से ध्यान रखा जा रहा है। उन्होंने कहा कि इसके अलावा पुलिस की एक टीम साधे कपड़ों में भी तैनात है। किसी भी व्यक्ति के संदिग्द पाई जाने पर उसे पूछ ताज की जा रही है। जी हाँ आपको बता दे कि आज सुभे सुप्रीम कोट दे आयोध्र मामले को लेकर अपना फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोट ने राम मंदिर को विवादी जमीन पर ही बनाने का आदेश दिया है। साथ ही मुसलिम पक्ष को पांच एकर अलग से जमीन देने का आदेश दिया है।